Hi friends, welcome to my channel Cook With Upasna. आज मैं बनाने वाली हूँ holi special thandai. होली रंगों का त्यौहार कहा जाता है, लेकिन होली में हम बहुत सारे पकवान भी बना के खाते हैं और उस पकवान में एक होता है ठंडाई, जो हर घरों में बनाया जाता है। और आज मैं ठंडाई बनाऊंगी मिक्स से, जिसे आप स्टोर करके भी ठंडाई मिक्स को फ्रिज में रख सकते हैं चार से पाँच मंथ तक। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं ठंडाई बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पंद्रह से बीस पीस काजू, पंद्रह से बीस पीस बादाम, दोनों की क्वांटिटी सेम रहेगी। एक चम्मच सौंफ, पंद्रह से बीस पीस पिस्ता, एक चम्मच मगज जिसे वाटरमेलन सीड्स भी कहते हैं, थोड़ी सी गोल मिर्च। मैं यहाँ गोल मिर्च का कम यूज़ कर रही हूँ क्योंकि गोल मिर्च डालने से बहुत ज़्यादा तीखा हो जाता है। दस पीस इलायची और थोड़ी सी केसर। अब हमें इन सारी चीज़ों को भिगोना है, एक बड़े बर्तन में डाल के भिगा लेंगे। ठंडाई बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, बच्चों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, होती है। अब देखिए, अब हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है एक बाउल में। अभी मैं यहाँ पे केसर नहीं डाल रही हूँ, थोड़ी देर बाद डालूँगी। अब इसमें हम पानी डालेंगे। हमें इतना पानी डालना है कि ये अच्छे से भीग जाए और पानी डाल के हमें पाँच से छः घंटे के लिए इसे छोड़ देना है कि सारे ड्राई फ्रूट अच्छे से फूल जाए। अब देखिए, मैं यहाँ पे पॉपी सीड्स पोस्ता दाना डालना भूल गई थी, अभी डाल दे रही हूँ। और इसमें जो हमने केसर को रखा था, केसर को भी डाल देंगे। अभी आधा ही केसर डालें, आधा बाद में डालेंगे। अब देखिए, सात से आठ घंटा हो गया, सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी तरह से फूल गई है। यदि आप दो से तीन घंटा फुलाएंगे तो अच्छे से फूलेगा नहीं, तो ये ग्राइंड भी अच्छे से नहीं होगा। हमें एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। अब इसे हम ग्राइंडर जार में डाल लेंगे। अब हमें जार में डाल के ग्राइंड कर लेना है। पानी सही ही ग्राइंड करना है, पानी बिल्कुल भी नहीं फेंकें क्योंकि पानी में मसालों की पूरी खुशबू आ गई है। अब देखिए, थोड़ी सी पॉपी सीड्स चिपकी हुई है, तो अब इसे स्पून से हम निकाल लेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमें इन सारी चीज़ों को एकदम बारीक पेस्ट बनाना है, बिल्कुल भी दाना नहीं रखना है। आप देख सकते हैं कि एकदम झाग की तरह बिल्कुल ही बारीक ये पिसाया है। हमें इसी टेक्सचर में चाहिए। अब हम इसे ठंडाई सिरप बनाएंगे कि इस ठंडाई सिरप को हम चार से पाँच महीना तक स्टोर करके रख सकें। यदि आप थोड़ा सा दानेदार लगे तो जब दूध में ये डाल के घोलेंगे तो दूध को एक बार छान लें। तो चलिए फिर अब सिरप बनाते हैं।
अब ठंडाई सिरप बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में आधा कप पानी डालेंगे। देखिए, मैं यहाँ पे एक कप पानी ली थी, आधा ही कप पानी डाल रही हूँ, फिर ज़रूरत पड़ेगा तो और भी डाल देंगे। अब इस पानी में हम एक कप चीनी डालेंगे और चीनी को अच्छे से घुलने देंगे। अभी हम एक तार, दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ चीनी को घुलने देना है। अब हम इस स्टेज में बचा हुआ केसर डाल देंगे। केसर तो उसमें भी डाले थे, अच्छे से वो पिस गया, लेकिन यहाँ पे इसलिए डाल रहे हैं कि जब आप दूध में इस मिक्स को घोलेंगे तो लंबे लंबे केसर आएगी तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। अब इस तरह से हमें मिक्स कर देना है। अब देखिए चीनी पूरी अच्छी तरह से घुल गई है और केसर का भी बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। अब हमने वो मिक्स को पीस के रखा था, अब इसमें हम डाल देंगे। इसे बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें हमने वो सारी चीज़ें डाली हैं जो फ्लेवर के साथ साथ शरीर को ठंडक भी देती है और हेल्दी भी रहती है। अब देखिए हमने सारे को डाल दिया है मिक्स को। अब इसे चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे क्योंकि बहुत ही जल्दी ये उफनता भी है। अब इस अब हमें 15 से 17 मिनट तक इसे पकाना है। अच्छे से पका के फ्रिज में स्टोर करके आप रख सकते हैं 4 से 5 मंथ तक, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ये आप एक गिलास दूध में एक चम्मच डाल देंगे तो एक गिलास ठंडाई बन के तैयार भी हो जाता है बहुत ही जल्दी। अब देखिए 15 से 17 मिनट हो गया है। नट्स रहने के कारण बहुत ही जल्दी ये गाढ़ा भी हो जाता है। अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इतनी पतली है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। अब ये ठंडाई मिक्स ठंडा हो गया है, गाढ़ा भी हो गया है ठंडा होने के बाद। अब इसे हम एक कांच की बॉटल में डाल के स्टोर करके रख लेंगे। आप जब भी बाज़ार से ये ठंडाई मिक्स लेके आते होंगे तो ध्यान देंगे कि उसमें चीनी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, चीनी होती है। अब आप इस तरह से घर में बनाएंगे तो ये फ्रेश भी है और बहुत फ्लेवरफुल भी होता है और बहुत टेस्टी भी ठंडाई बनता है। अब ये सिरप से ठंडाई बना लेंगे। उसके लिए एक जार में दो चम्मच ये ठंडाई सिरप डालेंगे। दो चम्मच से ये दो गिलास ठंडाई बन के रेडी होगा। बिल्कुल बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट में बनेगा। बाज़ार में तो इतनी क्वांटिटी में इतने सारे चीज़ दे के बनाते भी नहीं है, सिर्फ शुगर की मात्रा उसमें होती है। अब इसमें हम दो गिलास दूध डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप यदि जार में इसे मिक्स करेंगे तो बहुत ही अच्छा लुक आता है, थोड़ा सा गाढ़ा भी होता है, झाग भी हो जाता है, या आप ग्लास में भी मिक्स करके बना सकते हैं। अब इसे हम एक बार मिक्सी में चला लेंगे। अब हम इस ठंडाई को ग्लास में सर्व कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना अच्छा आया है। बिल्कुल बाज़ार की ठंडाई जैसा आया है, लेकिन टेस्ट उससे कई गुना ज़्यादा है। आप इस होली में इस तरह से ठंडाई बना के अपने मेहमान को पिलाएं और काम को बहुत ही आसान कर दें ये सिरप बना के।
अब हम इस ठंडाई को देखने में और बेहतर बनाएंगे और सुंदर लुक देंगे। उसके लिए थोड़ा सा पिस्ता और थोड़ा सा केसर से गार्निश करेंगे। अब ये ठंडाई सिर्फ होली क्यों, आप पूरी गर्मी भी पी सकते हैं, क्योंकि इनमें वो सारे चीज़ डले हुए हैं जो शरीर को ठंडक देती है और शरीर को फिट भी रखती है और बहुत हेल्दी भी होता है। बच्चे बड़े सभी बहुत ही शौक से पीते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।